नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग modern periodic table के बारे में बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है modern periodic table. तो चलिए इसमें देखते हैं कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो हम लोग को पढ़नी है। तो इसमें सबसे पहले तो मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि जो modern periodic table है ये बनाई गई है on the basis of atomic number. तो atomic number is the basis, is the base by which modern periodic table is created. अब इसमें अगर आप देखेंगे तो दो चीज़ें होती हैं, ग्रुप होता है और एक पीरियड होता है। अब आप ग्रुप अगर देखेंगे तो टोटल नंबर ऑफ ग्रुप्स होते हैं टोटल 18। जैसे ये जो एलिमेंट, ये जो एलिमेंट्स यहाँ पे दिए गए हैं this is of first group, यहाँ पे जो दिए गए हैं सेकंड ग्रुप है, ये थर्ड ग्रुप है, ये फोर्थ ग्रुप है एंड सो ऑन। यहाँ पे सेवनटीन्थ ग्रुप आपको मिलेगा और ये एटीन्थ ग्रुप मिलेगा। तो इस तरीके से जो टोटल नंबर ऑफ ग्रुप्स हो गए हमारे पास modern periodic table में वो कितने हो गए, 18 हो गए। और अगर आप पीरियड्स देखेंगे तो पीरियड्स देखिए, ये पहली पीरियड है, इसमें दो एलिमेंट आपको मिलेंगे, पहला हाइड्रोजन है और यहाँ पे आप देख सकते हैं दूसरा एटीन्थ ग्रुप का एलिमेंट है जो कि हीलियम है। ठीक है, इसी तरीके से अगर आप सेकेंड ग्रुप देख रहे हैं, सेकेंड ग्रुप में आपके पास लिथियम है, बेरिलियम है, बोरॉन है, कार्बन है, नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, फ्लोरीन है और नियॉन है। तो इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो 1 2 3 4 5 6 7 और 8, मतलब 8 एलिमेंट्स आपको सेकेंड ग्रुप में मिलेंगे। इसी तरीके से अगर आप, अ, सेकेंड पीरियड में मिलेंगे, इसी तरीके से अगर आप थर्ड पीरियड देखेंगे तो थर्ड पीरियड में भी आपके पास कितने एलिमेंट्स हैं, देयर आर 8 एलिमेंट्स। तो 8 एलिमेंट्स आपको थर्ड पीरियड में भी मिल रहे हैं। इसमें बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ समझने वाली ये है कि जो आपको ग्रीन से दिया गया है, जो देखिए लाइट ग्रीन से जो भी चीज़ें दी गई हैं, यहाँ से यहाँ तक जो भी दिया गया है, दे आर ऑल मेटल्स। ठीक है, तो वो मेटल्स होते हैं। इसके बाद पिंक में देखिए जो भी चीज़ें दी गई हैं, जितने एलिमेंट्स दिए गए हैं, जैसे यहाँ पे बोरॉन है, ठीक है, यहाँ पे सिलिकॉन है, यहाँ पे जर्मेनियम है, यहाँ पर आर्सेनिक है, यहाँ पे टेलूरियम है, ठीक है, और यहाँ पे एक पोलोनियम है। तो इस तरीके की अगर आप चीज़ें देखेंगे, ये जो एलिमेंट्स आपको दिखाई पड़ रहे हैं, इन एलिमेंट्स को क्या कहा जाएगा, they will be called as metalloids. इसके बाद जितने एलिमेंट्स आपको यहाँ पे दिखाई पड़ रहे हैं जो येलो कलर से हैं थोड़े से, तो ये हमारे क्या हैं, they are all non metals. तो नॉन मेटल्स अगर आप देखेंगे तो सेवनटीन्थ ग्रुप जो आपका है और जो आपका एटीन्थ ग्रुप है वो पूरा पूरा किसका है, they belong to non metals, तो वो आपके नॉन मेटल्स हैं। इसके साथ ही साथ देखिए एक आपको एक्सेप्शनल केस मिलेगा हाइड्रोजन का, जो सबसे लेफ्ट साइड में है और फिर भी वो क्या है, वो एक नॉन मेटल है। तो देखिए जितने भी लेफ्ट साइड के एलिमेंट्स हैं वो आपको कैसे दिखाई पड़ रहे हैं, वो आपको मेटल दिखाई पड़ रहे हैं। जो फ-, मोस्ट राइट की तरफ हैं वो कैसे हैं, they are all non metals. और जो यहाँ पे जिगजैग लाइन आपको दिखाई पड़ रही है ये सेपरेट कर रही है मेटल्स को नॉन मेटल से, ये बात भी आपको याद रखनी चाहिए और यही बात यहाँ पर लिखी गई है। तो सबसे पहली बात तो ये हो गई कि ग्रुप हो गए 18, पीरियड्स हो गई कितनी, 7 पीरियड्स हो गई।
अब एक एक करके हम लोग कुछ एलिमेंट्स को देख लेते हैं, उनके पीरियड्स को देख लेते हैं, उनके एटॉमिक नंबर और उनके वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स को भी देख लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहला हमारे पास जो एलिमेंट है वो हाइड्रोजन है, दूसरा जो एलिमेंट है वो हीलियम है। तो पहला एलिमेंट हमारा ग्रुप वन में आता है और सेकंड जो एलिमेंट है जिसका एटॉमिक नंबर टू होता है वो हमारा ग्रुप एटीन में आता है। इसके बाद अगर देखेंगे जिसका एटॉमिक नंबर थ्री है वो हमारा लिथियम होता है, वो फर्स्ट पीरियड फर्स्ट ग्रुप में आ रहा है। और जो बेरिलियम है वो कौन से ग्रुप में आ रहा है, सेकंड ग्रुप में आ रहा है। अब देखिए यहाँ पर फर्स्ट और सेकंड ग्रुप के बाद सीधे अगर आप देखेंगे तो थर्टीन्थ ग्रुप आता है। बीच वाले जितने ग्रुप थे उसके एलिमेंट यहाँ पर नहीं है, वहाँ पर कोई भी एलिमेंट प्रेजेंट नहीं है, ये आपको बात याद रखनी है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो तीसरा एलिमेंट लिथियम हो गया, फिर बेरिलियम हो गया, और बेरिलियम के बाद जो बोरॉन है वो कौन सा एलिमेंट है, थर्टीन्थ ग्रुप का एलिमेंट है, ठीक है। इसके बाद फोर्टीन्थ ग्रुप का एलिमेंट हमारे पास कार्बन है। तो अगर आपसे पूछा जाए कार्बन, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है, कार्बन पूछा जाए अगर कि कौन से ग्रुप में आता है तो carbon comes under fourteenth group. अब कार्बन को सबसे पहले हम लोग कंसीडर कर लेते हैं। जैसे कार्बन है, इसका एटॉमिक नंबर अगर आप देखेंगे तो देखिए लिखा हुआ है इसके ऊपर सिक्स, तो सिक्स इसका एटॉमिक नंबर है। एटॉमिक नंबर मतलब होता है टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन से अगर आपसे कहा जाए इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करिए तो टू कॉमा फोर इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा। अब क्योंकि two comma four electronic configuration हो गया, इसका मतलब इसके पास कितनी ऑर्बिट्स हैं, तो एक के ऑर्बिट हो गई और दूसरा शेल हो गया एल। तो के और एल शेल, दो शेल्स प्रेजेंट हैं किसमें, कार्बन में। और जितनी शेल्स होती हैं वही आपका पीरियड नंबर होता है। तो कौन सा पीरियड नंबर हो जाएगा, two will be the period number, because इसमें जो नंबर ऑफ शेल्स प्रेजेंट थी वो कितनी थी, टू शेल्स थी, ठीक है। इसी तरीके से अगर मान लीजिए बोला जाए नाइट्रोजन कौन से ग्रुप का एलिमेंट है, तो nitrogen belongs to fifteenth group. इसी तरीके से फ्लोरीन अगर बोला जाए तो सेवनटीन्थ ग्रुप का है, और जो नियॉन है वो कौन सा है, एटीन्थ ग्रुप का है। इसमें से चार ग्रुप ऐसे होते हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, जो आपको हमेशा याद रखने हैं। अब देखिए हम लोग देख लेते हैं जो फर्स्ट ग्रुप के एलिमेंट्स होते हैं उनको कहा जाता है एल्कली मेटल्स। सेकेंड ग्रुप के जो एलिमेंट्स हैं उनको कहा जाएगा एल्कलाइन अर्थ मेटल्स। तो फर्स्ट ग्रुप के एलिमेंट क्या कहलाएंगे, एल्कली मेटल्स कहलाएंगे, A L K A L I, alkali metals. अब अगर आपसे पूछा जाए कि एल्कली क्या होती है, तो वाटर सोल्यूबल बेसेस को एल्कली कहा जाता है। क्या चीज़, वाटर सोल्यूबल बेसेस। तो ऐसे बेस जो वाटर में घुल जाएं तो उनको क्या कहा जाता है, दे आर कॉल्ड एल्कली. अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे जितने भी आपके पास बेस बनेंगे, जैसे एल आई का अगर आप बेस देखेंगे तो एल आई ओ एच हो जाएगा, एल आई का बेस अगर आप देखेंगे तो क्या हो जाएगा, एल आई ओ एच हो जाएगा, ठीक है, लिथियम हाइड्रोक्साइड। अगर आप एन, एन ए का बेस देख रहे हैं तो एन ए ओ एच हो जाएगा। अब देखिए ये जितने भी बेसेस हैं, चाहे लिथियम हाइड्रोक्साइड हो चाहे सोडियम हाइड्रोक्साइड हो, ये क्या होते हैं, वाटर में सॉल्यूबल होते हैं। इसीलिए इन मेटल्स को या इन एलिमेंट्स को क्या कहा जाता है, they are called alkali metals. तो फर्स्ट ग्रुप के जितने भी आपके पास मेटल दिखाई पड़ रहे हैं या फर्स्ट ग्रुप में जितने भी एलिमेंट दिखाई पड़ रहे हैं except hydrogen, they are all called alkali metals, उनको एल्कली मेटल्स कहा जाएगा।
सेकेंड ग्रुप देख लेते हैं। सेकेंड ग्रुप क्या होते हैं, तो सेकेंड ग्रुप के जो एलिमेंट्स होते हैं उनको कह-, कहा जाता है एल्कलाइन अर्थ मेटल्स। तो एल्केलाइन, ठीक है, एल्कलाइन अर्थ मेटल्स कहते हैं। अब देखिए एल्कलाइन अर्थ मेटल्स का मतलब कहीं ना कहीं एल्कली इसमें भी है, मतलब इसके जो बेसेस होंगे वो भी वाटर में सोल्यूबल होंगे। लेकिन एक चीज़ आपको याद रखनी है कि वाटर में सोल्यूबल होने के साथ साथ ये अर्थ में पाए जाते हैं, अर्थ के क्रस्ट में पाए जाते हैं, ठीक है। जितने भी एलिमेंट्स यहाँ पे हैं, बेरिलियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया, कैल्शियम हो गया, ठीक है, स्ट्रॉन्टियम हो गया, ये सब के सब क्या हैं, ये सब के सब अर्थ में पाए जाते हैं। इसीलिए सेकेंड ग्रुप के एलिमेंट्स को कहा जाता है एल्केलाइन अर्थ मेटल्स। इसके बाद यहाँ पे देखेंगे अगर आप सेवनटीन्थ ग्रुप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सेवनटीन्थ ग्रुप में सबसे ऊपर आपको दिखाई पड़ रहा है फ्लोरीन, ठीक है। फ्लोरीन के बारे में मैं एक चीज़ आपको बता देना चाहता हूँ, सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट कौन सा होता है, तो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट जो होता है दैट इज़ फ्लोरीन. तो fluorine is most electronegative element. तो फ्लोरीन हो गया, क्लोरीन हो गया, ब्रोमीन हो गया, आयोडीन हो गया, तो ये सारे जितने भी आपके एलिमेंट्स दिखाई पड़ रहे हैं सेवनटीन्थ ग्रुप के, ठीक है। तो और सेवनटीन्थ ग्रुप के एलिमेंट्स को क्या कहा जाता है, दे आर कॉल्ड हेलोजेंस, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, they are called halogens, they are called halogens. और यहाँ पे अगर आप देखेंगे लास्ट में जो आपके पास ग्रुप दिखाई पड़ रहा है एटीन्थ ग्रुप, ठीक है, तो ये आपके पास जो गैसेज हैं ये कहलाती हैं इनर्ट गैसेस, ठीक है, they are called inert gases. Inert gases इनको इसलिए कहते हैं क्योंकि इनकी आउटर मोस्ट ऑर्बिट पूरी भरी हुई होती है, completely filled outer most orbit होती है, जिसकी वजह से ये एलिमेंट किसी से या ये गैसेस किसी से रिएक्ट नहीं कर पाती हैं। इनमें जो सबसे ऊपर आपको गैस दिखाई पड़ रही है वो हीलियम है, उसके बाद अगर आप देखेंगे तो नियॉन है, फिर आर्गन है, फिर क्रिप्टन है, फिर जेनॉन है और फिर रेडॉन है। तो इस तरीके की जो गैसेज हैं या इस तरीके के जो एलिमेंट हैं they are called inert elements या इनर्ट गैसेस, या इनको नोबल गैस भी कह सकते हैं। नोबल गैस का मतलब इनके आउटर मोस्ट शेल में जितने भी इलेक्ट्रॉन्स हैं वो कंप्लीटली फिल्ड हैं। इसमें एक बात आपको ये भी याद रखनी है कि सिर्फ हीलियम इसमें ऐसा आपको एक ऐसा एलिमेंट दिखाई पड़ेगा जिसके पास डबलेट कंप्लीट होगा या ड्यूप्लेट जिसका कंप्लीट होगा, ठीक है, इसका ड्यूप्लेट कंप्लीट है और बाकी सबके सब जो होते हैं उनके ऑक्टेट कंप्लीट होते हैं। क्या कंप्लीट होते हैं? ऑक्टेट। ऑक्टेट का मतलब है कि इनके आउटर मोस्ट शेल में एट इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होंगे और ये कंप्लीटली स्टेबल होंगे और ये किसी से रिएक्ट नहीं कर पाएंगे। तो ये दो चीज़ें ऐसी हैं जो आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। तो ये आपके पास एटीन्थ ग्रुप हो गया, ये आपके पास सेवनटीन्थ ग्रुप हो गया और ये बहुत इंपॉर्टेंट ग्रुप है, ये आप लोग को याद होने चाहिए। अच्छा, एक चीज़ और अगर देख ली जाए, जैसे मान लीजिए कैल्शियम आपसे कहा गया कैल्शियम, अब आपको पता है कि कैल्शियम क्या है, अब आप यहाँ से देख सकते हैं कि कैल्शियम किस ग्रुप में आ रहा है, किस पीरियड में आ रहा है। लेकिन मान लीजिए आपको ये पता ना होता कि कैल्शियम किस ग्रुप में है और किस पीरियड में है, तो आप कैसे बताते? तो देखिए, सबसे पहले आपको समझना है कि कैल्शियम के बारे में। तो कैल्शियम का जो एटॉमिक नंबर होता है वो क्या होता है, ट्वेंटी होता है।
एटॉमिक नंबर अगर कैल्शियम का 20 है, इसका मतलब इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा, two comma eight comma eight comma two हो जाएगा इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। ठीक है, अब देखिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर आपके पास ये हो गया तो आउटर मोस्ट शेल में इलेक्ट्रॉन कितने आपको मिल गए, 2 मिल गए। अब आउटर मोस्ट शेल में अगर इलेक्ट्रॉन 2 मिल रहे हैं और इसके साथ साथ आपको अगर ये देखना है कि कौन सा पीरियड है, तो आप पीरियड यहाँ से देख सकते हैं। पीरियड यहाँ से कितना हो जाएगा, जितने नंबर ऑफ शेल्स हैं वही आपका पीरियड हो जाएगा। तो इसमें 4 शेल्स आपको दिखाई पड़ रही हैं, इसका मतलब इसका पीरियड क्या है, फोर्थ है। तो देखिए हम ये चीज़ समझ गए कि ये फोर्थ पीरियड में है, और हमने आपको बताया था कि फर्स्ट ग्रुप में 2 एलिमेंट हैं, इसका मतलब एटॉमिक नंबर 2 यहाँ तक आके ख़त्म हो गया। सेकेंड ग्रुप में अगर आप देखेंगे तो कितने एलिमेंट होते हैं, तो 8 एलिमेंट्स होते हैं, तो 2 ऊपर हो गए और 8 उसके नीचे हो गए, तो 2 प्लस एट एटीन, ठीक है, 2 प्लस एट कितना हो गया, 10 हो गया। तो 10 एटॉमिक नंबर हमारा दूसरे पीरियड में ख़त्म हो जाता है। इसके बाद अगर थर्ड पीरियड को आप देखेंगे तो थर्ड पीरियड में फिर से 8 होते हैं, ठीक है, तो 2 पहले में हो गए, दूसरे में 8 हो गए, मतलब 2 8 10, तो यहाँ तक 10 आया। उसके बाद अगर देखेंगे तो यहाँ पे 18 आ रहा है। इसके बाद अगर आप देख रहे हैं जितनी भी पीरियड्स हैं, चाहे फोर्थ हो, चाहे फिफ्थ हो, चाहे सिक्स्थ हो, चाहे सेवेंथ हो, ये सारी की सारी पीरियड्स पूरी पूरी भरी हुई होती हैं। आपको जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो फोर्थ पीरियड से आगे का नहीं पूछा जाएगा, तो फोर्थ पीरियड तक आपको कम से कम चीज़ें पता होनी चाहिए, और वो भी कैल्शियम तक तो कम से कम पता ही होना चाहिए। तो कैल्शियम अगर आप देखेंगे तो कैल्शियम कहाँ प्रेजेंट है, तो कैल्शियम आप लोग देख सकते हैं कि कैल्शियम का एटॉमिक नंबर था 20, इसका कॉन्फ़िगरेशन था two comma eight comma two. अब two comma eight comma eight comma two, इससे आप क्या समझ सकते हैं कि आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, 2। अब इस 2 को आप देख के समझ सकते हैं कि इसका ग्रुप नंबर भी क्या हो जाएगा, 2 हो जाएगा। लेकिन ये चीज़ें तब नहीं लगेंगी, ये जो 2 वाला हम बता रहे थे ये तब नहीं लगेगा जब आपके पास नंबर ऑफ, अ, नंबर ऑफ अगर शेल्स देखी जाए, अगर नंबर ऑफ शेल्स 3 है तो ठीक है, नंबर ऑफ शेल्स 3 से ज़्यादा होती हैं तभी हम लोग ये चीज़ कर सकते हैं। अगर मान लीजिए नंबर ऑफ शेल्स 3 हैं, जैसे मान लीजिए एक एग्जाम्पल ले लेते हैं फॉस्फोरस का, फॉस्फोरस का एटॉमिक नंबर है 15, ठीक है, अगर एटॉमिक नंबर 15 है तो इसका कॉन्फ़िगरेशन किया जाए तो two comma eight comma five हो जाएगा इसका कॉन्फ़िगरेशन। कॉन्फ़िगरेशन अगर two comma eight comma five हो गया, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि इसके आउटर मोस्ट शेल में 5 इलेक्ट्रॉन्स हैं। अच्छा, अब आप, आपसे अगर पूछा जाए कि इसमें पीरियड नंबर कौन सा है, तो पीरियड नंबर आप तुरंत देख के बता सकते हैं कि ये पहला पीरियड, ये दूसरा पीरियड, ये तीसरा पीरियड, तो टोटल पीरियड कितने हैं, तो मतलब जो पीरियड नंबर है वो कौन सा है, थर्ड पीरियड है, क्योंकि इसके पास टोटल नंबर ऑफ शेल्स कितनी है, 3 शेल्स हैं, ठीक है, तो थर्ड पीरियड में तो आ गया। अब थर्ड पीरियड में आपको ये याद रखना है कि अगर यहाँ पे 5 दिया गया है, आउटर मोस्ट शेल में 5 है, तो आप क्या कर दीजिए, सीधे सीधे 10 उसमें ऐड कर दीजिए, तो 10 प्लस 5 कितना हो जाएगा, 15 हो जाएगा। तो फिफ्टींथ ग्रुप से बिलोंग करता है।
इसी तरीके से अगर मान लीजिए आपके पास सल्फर है, सल्फर का आपको पता है 16 है एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर अगर सल्फर का 16 है तो आपको क्या करना है, two comma eight comma six कर देना है। जैसे ही आप two comma eight comma six करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, इसके आउटर मोस्ट शेल में इलेक्ट्रॉन मिल गए 6 हैं। अब क्योंकि आउटर मोस्ट शेल में इलेक्ट्रॉन 6 हैं और जो पीरियड हैं वो कितनी है, 3 है। हमने आपसे कहा 3 से ऊपर पीरियड होती हैं तो वो अलग केस होएगा, लेकिन अगर 3 या 3 से कम पीरियड है और आपको ग्रुप नंबर निकालना है, क्या निकालना है आपको, ग्रुप नंबर निकालना है, तो आप क्या करिए, आउटर मोस्ट शेल में जितने इलेक्ट्रॉन हैं उसमें आप क्या कर दीजिए, 10 ऐड कर दीजिए, और जैसे ही आप 10 ऐड करेंगे तो आपको 16 मिल जाएगा जो इसका ग्रुप नंबर होगा। हम लोग इसको ऐसे एलिमेंट्स में भी लगा के देख सकते हैं जिसमें दो पीरियड हों, मतलब जिसमें दो नंबर ऑफ शेल्स हों, जिसमें टू नंबर ऑफ शेल्स हों। जैसे मान लीजिए फ्लोरीन की बात करते हैं तो फ्लोरीन अगर आप देखेंगे तो फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर होता है 9, ठीक। अगर 9 का कॉन्फ़िगरेशन आपको करना है तो मिल जाएगा two comma seven, two comma seven हमारा कॉन्फ़िगरेशन हो गया। अब टू कॉमा सेवन अगर कॉन्फ़िगरेशन हो गया तो आपको ये याद रखना है कि जो इसमें नंबर ऑफ, जो पीरियड नंबर है, पीरियड नंबर कैसे पता चलेगा, तो देखिए नंबर ऑफ शेल्स आप काउंट कर लीजिए, तो पहली शेल ये हो गई के और दूसरी शेल हो गई एल, तो के और एल दो शेल प्रेजेंट है, इसका मतलब कौन सा इसमें पीरियड नंबर है, तो पीरियड नंबर हो जाएगा सेकेंड। लेकिन अगर आपको ग्रुप नंबर चाहिए कि कौन सा ग्रुप नंबर है, तो ग्रुप नंबर जानने के लिए आपको ये बात जाननी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हमारे पास जो आउटर मोस्ट शेल में इलेक्ट्रॉन है वो कितने हैं, 7, और 7 में आपको क्या कर देना है, सीधे सीधे 10 को ऐड कर देना है और ग्रुप नंबर आपको मिल जाएगा, that will be equal to 17। तो इस तरीके से आप आसानी से ग्रुप नंबर और पीरियड नंबर दोनों चीज़ें आसानी से आप कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन कभी ना कभी ऐसा पूछा जाता है। इसी तरीके से मान लीजिए आपसे कहा गया बोरॉन के बारे में, आपको मान लीजिए बोरॉन के बारे में बताना है कि बोरॉन किस पीरियड से बिलोंग कर रहा है और किस ग्रुप से बिलोंग कर रहा है, या मान लीजिए आपको कोई ऐसा एलिमेंट दे दिया गया एक्स, ठीक है, आपको कहा गया कोई एलिमेंट एक्स है और उसका एटॉमिक नंबर मान लीजिए आपको दे दिया गया 13 है। एक एग्जाम्पल मान लीजिए कि आपको कोई एलिमेंट एक्स दे दिया गया और कहा गया उसका एटॉमिक नंबर 13 है। अब आपको बताना है कि वो जो एलिमेंट है वो किस ग्रुप में लाई करता है और किस पीरियड में लाई करता है। तो आपको क्या समझना है, सबसे पहले इसका कॉन्फ़िगरेशन कर लीजिए, two comma eight comma three, ये इसका कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा। अब two comma eight comma three अगर कॉन्फ़िगरेशन हो गया तो आप समझिए कि इसमें नंबर ऑफ पीरियड कितने हैं, नंबर ऑफ पीरियड हो गए 3, तो ये कौन से पीरियड में आ जाएगा, थर्ड पीरियड में आ जाएगा। हमने अभी आपको बताया कि फर्स्ट पीरियड, सेकेंड पीरियड या थर्ड पीरियड, इन पीरियड्स के लिए या सेकेंड या थर्ड पीरियड के लिए आप एक बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला अप्लाई करें ग्रुप नंबर निकालने के लिए कि ग्रुप नंबर बराबर क्या होता है, ग्रुप नंबर बराबर आउटर मोस्ट शेल में जो इलेक्ट्रॉन है उसमें अगर आप 10 ऐड कर देंगे तो आपको ग्रुप नंबर आसानी से मिल जाएगा और आंसर क्या हो जाएगा इसका, थर्टीन हो जाएगा। और क्लास टेंथ लेवल पे आपको सिर्फ इतना पता होना जरूरी है। और आप देख सकते हैं कि थर्टींथ ग्रुप में, देखिए थर्टींथ ग्रुप नंबर है और थर्ड पीरियड नंबर है, उसमें जो एलिमेंट आएगा उसका एटॉमिक नंबर आपको थर्टीन मिलेगा। और वो कौन सा एलिमेंट हो जाएगा? वो एलिमेंट हो जाएगा हमारे पास एल्यूमिनियम। देख लीजिए यहाँ पे एल्यूमिनियम है, इसका अगर आप ग्रुप नंबर देखेंगे तो थर्टीन है और पीरियड नंबर अगर आप देखेंगे तो कौन सा है? थर्ड है। ठीक है, तो थर्ड पीरियड और थर्टींथ हमारे पास इसका ग्रुप नंबर हो जाएगा, पीरियड नंबर हो जाएगा और थर्टींथ इसका ग्रुप नंबर हो जाएगा। कुछ और बातें बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो आपको पता होनी चाहिए। जैसे अगर आपसे पूछा जाए कि आपसे मान लीजिए आपको एक एलिमेंट दे दिया गया सल्फर के बारे में, ठीक है, सल्फर के बारे में जैसे थोड़ी बात कर लेते हैं। सल्फर का हमको एटॉमिक नंबर पता है सिक्सटीन है, एटॉमिक नंबर सिक्सटीन है तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा टू कॉमा एट कॉमा सिक्स, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया। अब हमको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर पता है तो सबसे पहली चीज़ हमसे क्या पूछी जाती है कि बताइए ये एक मेटल है कि ये एक नॉन मेटल है। तो आपको याद रखना है कि जिसके आउटर मोस्ट शेल में वन, टू या थ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जिसके आउटर मोस्ट शेल में या वैलेंस शेल में वन, टू या थ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, वो क्या होते हैं? वो होते हैं मेटल्स। वो क्या हो जाएंगे? They will be metals. और जिसके आउटर मोस्ट शेल में फाइव, सिक्स, सेवन या एट ये इलेक्ट्रॉन्स अगर हैं आउटर मोस्ट शेल में तो इनको क्या कहा जाएगा? इनको कहा जाएगा नॉन मेटल्स। ठीक है, तो ये नॉन मेटल्स हो जाएंगे। अब आप देख सकते हैं सल्फर के आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? सिक्स इलेक्ट्रॉन है। और क्योंकि आउटर मोस्ट शेल में सिक्स इलेक्ट्रॉन है तो वो किस कैटेगरी में आ रहा है? नॉन मेटल्स की कैटेगरी में आ रहा है। ठीक है, तो सल्फर क्या हो जाएगा? एक नॉन मेटल हो जाएगा। अब कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि बताइए सल्फर की वैलेंसी क्या है। तो वैलेंसी क्या होती है? वैलेंसी होती है combining capacity of an element. किसी भी एलिमेंट की कंबाइनिंग कैपेसिटी को हम लोग वैलेंसी कहते हैं, या इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि ये कितने इलेक्ट्रॉन गेन कर सकता है या ये कितने इलेक्ट्रॉन लूज कर सकता है टू गेट और to obtain a noble gas configuration. तो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन लाने के लिए इसको दो इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट है। ठीक है, ये दो इलेक्ट्रॉन अगर इसके पास आ जाएंगे तो यहाँ पे नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन बन जाएगा, मतलब टू एट एट हो जाएगा। तो इसका अगर आप वैलेंसी देखेंगे तो क्या हो जाएगी? टू हो जाएगी। ठीक है, वैलेंसी निकालने के लिए भी एक बहुत इंपॉर्टेंट शॉर्टकट होता है जो आप लोग को याद होना चाहिए। ठीक है, तो वैलेंसी अगर आपसे पूछा जाए कैसे निकाली जाती है, तो याद रखिए जिसके आउटर मोस्ट शेल में वन, टू या थ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे, ठीक है, जिनके आउट, आउटर मोस्ट शेल में वन, टू या थ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे तो वही उसकी वैलेंसी होगी। या इसमें फोर भी अगर ले लें तो वन, टू, थ्री या फोर इलेक्ट्रॉन्स होंगे तो वही क्या हो जाएगी, उसकी वैलेंसी हो जाएगी। लेकिन अगर आउटर मोस्ट शेल में फाइव, सिक्स, सेवन या एट इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है, फाइव, सिक्स, सेवन, एट इलेक्ट्रॉन्स हैं मान लीजिए आउटर मोस्ट शेल में, तो उसकी वैलेंसी अगर पूछी जाएगी तो आपको क्या करना है, जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं उनमें से एट को सब्ट्रैक्ट कर दीजिए। जैसे मान लीजिए किसी के आउटर मोस्ट शेल में फाइव इलेक्ट्रॉन्स हैं जैसे फॉस्फोरस, तो फॉस्फोरस में आप क्या कर देंगे, एट माइनस फाइव कर देंगे तो वैलेंसी आ जाएगी इसकी थ्री। लेकिन फॉस्फोरस एक एक्सेप्शनल केस है जिसकी दो वैलेंसीज होती हैं, उसकी वैलेंसी थ्री भी होती है और फाइव भी होती है। एक और एग्जाम्पल अगर देख लें जैसे मान लीजिए आपसे कहा गया नाइट्रोजन, ठीक है, नाइट्रोजन का आपको पता है एटॉमिक नंबर होता है सेवन। अगर नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर सेवन है और आपसे पूछा जाए बताइए इसकी वैलेंसी क्या है, तो वैलेंसी बताने के लिए सबसे पहले आपको इसका कॉन्फ़िगरेशन पता होना चाहिए। टू कॉमा फाइव इसका कॉन्फ़िगरेशन हो गया। अब टू कॉमा फाइव अगर इसका कॉन्फ़िगरेशन हो गया तो आपको ये समझना है कि आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, फाइव। अगर फाइव आउटर मोस्ट शेल में इलेक्ट्रॉन है तो इसका अगर आपको वैलेंसी निकालनी है तो आप क्या कर देंगे, एट से सब्ट्रैक्शन कर देंगे किसका, आउटर मोस्ट शेल में इलेक्ट्रॉन का। तो एट माइनस फाइव इसकी वैलेंसी क्या हो जाएगी, थ्री वैलेंसी हो जाएगी। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग किसी भी चीज़ की वैलेंसी निकाल सकते हैं। अगर मान लीजिए आपसे कहा गया नियॉन की वैलेंसी बताइए, तो नियॉन के आउटर मोस्ट शेल में इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, तो नियॉन का अगर आप कॉन्फ़िगरेशन करेंगे, क्योंकि एटॉमिक नंबर इसका टेन है, कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा, टू कॉमा एट हो जाएगा। अब देखिए पहले से ही इसके पास नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन है, तो इसकी कंबाइनिंग कैपेसिटी क्या है, जीरो है, ये किसी से भी कंबाइन नहीं करेगा, तो इसकी वैलेंसी भी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो इस तरीके से हम लोग किसी भी एलिमेंट की वैलेंसी आसानी से बता सकते हैं modern periodic table में। ट्रेंड की अगर बात करी जाए कि ट्रेंड में क्या होता है, तो आप लोग देख सकते हैं कि जैसे जैसे हम लोग नीचे आते जा रहे हैं, ठीक है, डाउन द ग्रुप अगर हम लोग मूव करें, ठीक, तो होता क्या है, नंबर ऑफ शेल्स इंक्रीज करती चली आती है। मतलब अगर आप फर्स्ट इसमें हैं, अगर आप पहला एलिमेंट देखेंगे तो इसमें एक शेल होगी, सेकेंड एलिमेंट देखेंगे इसमें दो शेल मिलेगी आपको, थर्ड एलिमेंट देखेंगे इसमें आपको तीन शेल मिलेगी, फोर्थ एलिमेंट देखेंगे आपको फोर शेल्स मिलेंगी। तो जैसे जैसे हम नीचे आ रहे हैं वैसे वैसे नंबर ऑफ शेल्स इंक्रीज हो रही हैं, और जैसे जैसे नंबर ऑफ शेल्स इंक्रीज होंगी तो एटॉमिक साइज जो होगा, ठीक है, एटॉमिक साइज बोला जाए या एटॉमिक रेडियस बोला जाए, ये दोनों चीज़ें क्या होती चली आएंगी, इंक्रीज होती चली जाती हैं। ठीक है, अगर मान लीजिए आप राइट में मूव कर रहे हैं ऐसे, ठीक है, अगर आप राइट में मूव कर रहे हैं तब क्या होता है, तब जो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज होता है, ठीक है, याद रखिएगा कौन सी चीज़, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज। जब आप राइट में मूव करते हैं तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता चला जाता है, इंक्रीज करता है। ठीक है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज के इंक्रीज होने से जो इलेक्ट्रॉन लूज करने की कैपेसिटी होती है, ठीक है, या ये कहें जो इलेक्ट्रॉन का टाइटनेस होती है वो और ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है, या ये कहें कि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इंक्रीज हो जाता है। ठीक है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, ठीक है, इलेक्ट्रॉन जो होगा टाइटली बाउंडेड हो जाएगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इंक्रीज हो जाएगा, और फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के इंक्रीज होने से राइट में जाने पर साइज क्या होता चला जाता है, छोटा होता चला जाता है। इसका मतलब ये हुआ नीचे जाने पर साइज तो बढ़ रहा था, राइट पर जाने पर साइज क्या हो रहा है, कम हो रहा है। तो इस तरीके से हमने एक ट्रेंड्स का वीडियो बनाया है, तो आप लोग ट्रेंड्स का वीडियो जरूर देख लीजिएगा। उसमें सारी ट्रेंड्स जितनी भी हैं, चाहे वो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हो, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का मतलब याद रखिएगा नॉन मेटेलिक कैरेक्टर होता है, इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी हो, इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी का मतलब एक तरीके से आप लोग मेटेलिक कैरेक्टर भी बोल सकते हैं, या इलेक्ट्रॉन को लूज करने की कैपेबिलिटी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कहलाती है।
ठीक है, इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी कहलाती है। तो अगर इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी कहा जाए, इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी कहा जाए, ठीक है, कोई भी चीज़ इलेक्ट्रोपॉजिटिव कब होगी? जब वो इलेक्ट्रॉन को आसानी से लूज कर सकती है, ठीक है। और इलेक्ट्रॉन को आसानी से लूज कौन करता है? मेटल करता है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो जितना अच्छा मेटल है वो उतना ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट भी होगा। इसी तरीके से इलेक्ट्रोपॉजिटिव निगेटिविटी अगर बोली जाए, मान लीजिए कोई भी कहा जाए कोई भी एलिमेंट इलेक्ट्रोनिगेटिव है कि नहीं है, तो आपको समझना ये है कि इलेक्ट्रोनिगेटिविटी का मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रॉन को गेन करने की एबिलिटी, ठीक है, इलेक्ट्रॉन गेन करने की एबिलिटी, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन गेन करने की एबिलिटी क्या कहलाती है? इलेक्ट्रोनिगेटिविटी कहलाती है। तो इलेक्ट्रोनिगेटिविटी भी आपको पता होना चाहिए और इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी भी आपको पता होनी चाहिए क्या होती है। तो इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी, अब देखिए इलेक्ट्रॉन गेन का कौन गेन कौन करता है? तो इलेक्ट्रॉन गेन करता है नॉन मेटल, ठीक है। तो इसका मतलब आपको ये पता चला कि जो जितना अच्छा नॉन मेटल होगा वो उतना ही ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट होगा। तो इस तरीके से आपके पास एक वीडियो है जिसमें पूरे ट्रेंड्स आपको बताए गए हैं, एटॉमिक साइज़ का है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का है, metallic character, non metallic character और भी सारी चीज़ें उसमें दी गई हैं जो क्लास टेंथ लेवल पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जितने भी एलिमेंट्स यहाँ पे आपके पास हैं कम से कम ट्वेंटी तक के, वो आपको पता होने चाहिए कि वो किस पीरियड में आ रहे हैं और किस ग्रुप में आ रहे हैं। जैसे क्लोरीन है तो क्लोरीन आप देख सकते हैं सेवनटीन्थ ग्रुप में आएगा और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो टू कॉमा एट कॉमा सेवन सीधे आप कर दीजिए, जितने नंबर ऑफ शेल्स हैं वही उसका पीरियड नंबर हो जाएगा। आसानी से आप लोग निकाल सकते हैं। तो कौन सा पीरियड नंबर हो जाएगा आपके पास? पीरियड नंबर हो गया थ्री और ग्रुप नंबर क्या हो गया सेवन प्लस टेन। दोनों हमने आपको तरीके बता दिए हैं सेवनटीन्थ, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग आसानी से बता सकते हैं कि किसी भी एलिमेंट का कौन सा ग्रुप नंबर है और कौन सा पीरियड नंबर है। तो ये हमारे पास आज के लिए बस इतना ही है और अगले लेक्चर पर हम लोग कुछ और नए टॉपिक के साथ आपके साथ फिर से मुलाकात करेंगे। Till then thank you very much, good bye, जय हिंद।